दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में और आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने बहुत ही बड़ा फैसला लिया है हमारे लाखों कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताते हैं। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच सके। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कर्मचारियों को केंद्र सरकार जल्द ही खुशखबरी दे रही है। केंद्रीय कर्मचारी के रिटायरमेंट की उम्र और पेंशन की राशि बढ़ाई जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। प्रधानमंत्री जी की आर्थिक सलाहकार समिति की ओर से ये प्रस्ताव जारी किया गया है। इससे देश में लोगों के काम करने की आयु सीमा बढ़ाने जाने की बात की गई है। साथ ही पीएम की आर्थिक सलाहकार समिति ने कहा है कि देश में रिटायरमेंट की जो आयु बढ़ाने के साथ यूनिवर्सल पेंशन सिस्टम भी शुरू किया जाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, सीनियर सिटीजन की सुरक्षा इस सुझाव के तहत कर्मचारी को हर महीने कम से कम दो हज़ार रुपये का पेंशन दिया जाना चाहिए। और हम आपको बता दें कि आर्थिक सलाहकार समिति ने देश में सीनियर सिटीजन की सुरक्षा के लिए बेहतर व्यवस्था करने की सिफारिश की गई है। अगर कामकाजी उम्र की आबादी को बढ़ाना है तो इसके लिए सेवानिवृत्ति की आयु को बढ़ाने की सख्त जरूरत है। सामाजिक सुरक्षा प्रणाली पर दबाव को कम करने के लिए ऐसा किया जा सकता है। रिपोर्ट के अनुसार दोस्तों, 50 साल से ऊपर के व्यक्तियों के लिए भी जो स्किल डेवलपमेंट की बात की गई है। सरकार ऐसी नीतियां बना रही है जिससे हमारे कर्मचारियों को इसका फायदा हो। केंद्र और राज्य सरकार को ऐसी नीतियां बनानी चाहिए जिससे कौशल विकास किया जा सके। इस प्रयास में असंगठित क्षेत्र, दूर दराज के जो इलाकों में रहने वाले रिफ्यूजी प्रवासियों को भी शामिल किया जाए है। जिसके पास ट्रेनिंग हासिल करने के साधन नहीं होते, उनका ट्रेंड होना जरूरी है। वर्ल्ड पॉपुलेशन जो प्रोस्पेक्ट 2019 के अनुसार साल 2050 तक भारत में करीब 32 करोड़ सीनियर सिटीजन हो जाएंगे, यानी कि देश की आबादी का करीब 19.5 फीसदी व्यक्ति सेवानिवृत्ति की कैटेगरी में आ जाएगा। साल 2019 में भारत की आबादी का करीब 10 फीसदी या फिर 14 करोड़ लोग सीनियर सिटीजन के कैटेगरी में है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं दोस्तों जल्द ही बड़ी अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।